कोरोना काल में कई तरह की सावधानियां रखने की सलदी जा रही है जैसे शोशल डिस्टेंसिंग, साफसफाई, मास का इस्तमाल ताकि इस संक्रमन की चपीट में आने से बच सके वहीं ऐसे लोग जो पहले से किसी बिमारी से पीडित हैं उन्हें इस बात को बिलकुल भी अंदेखा नहीं करना चाहिए वनना उनकी सेहत पर इसका बुरा प्रभाव पढ़ सकता है साथ ही अपनी सेहत की खास देखभाल करने की भी जरूरत है यही बात लागो होती है अस्तमा के मरीजों पर ऐसे लोग जो अस्तमा जैसे सांस की समस्या से जूच रहे हैं उन्हें अपनी सेहत को लेकर खास सावधानी बरतने की जरूरत है अस्थमा एक ऐसे सिती है जिसमें सांस की नली में सूजन आ जाती है इसके चलते सांस लेने में तकलीफ होती है सांस की नलियों में अतिरिक्त म्यूकस बनने लगता है सांस लेने में तकलीफ के कारण खासी आती है वो नलियों में सिकुड जाने से दम फूलता है कोर्ना काल में अस्थमा के मरीजों को कुछ खास आपधानियों की जरूरत है आईए जानते हैं किन किन बातों का रखे खयाल पहला इस दोरान संतुलित आहार ले वो पुष्टी आहार को अपनी डाइट में शामिल करे फल वो हरी सबजियों का सेवन करे दूसरा एलर्जी का खतरा बदलते मौसम में ज्यादा बढ़ जाता है इसलिए अपनी सेहत को नजरंदास ना करे तीसरा जिने सर्दी खासी जैसी समस्या हो वे उनसे दूरिया बना कर रखे चौथा साफ सफाई का विशेश तोर पर ध्यान रखे जिन चीजों को आप ज्यादा चूते हैं उन्हें साफ रखे जैसे मोबाईल, लाब्टॉप, टीवी, रिमोट वदर्वाजे के हैंडल आदी पांचवा, अपने घर में हुमिजिटी को कम से कम रखें जिससे के सांस सम्मदित परिशानी आपको न हो छटा, स्मोक के धुएं से आपको परिशानी हो सकती है इसलिए इस बात का ख्याल रखें सात्वा, मेडिटेशन का नियमित अभ्यास करें जिससे कि आप मानसिक और शाररिक दोनों ही तरह से सेहत मन्द रह सकें तो दोस्तों, उमीद है आपको सेहत से जोड़ी अर्थप्रकाश टीवी के माध्यम से जानकारी बेहत फायदे मन लगे होगी तो देड़ ना करें हमारे वीजियो को लाइक, शेयर करें और चानल पर सब्सक्राइब वाला बटन दबाना न भूले ताज़ा अपडेट्स वा बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अजप्रकाश टीवी और बेल आइकन दबाना न भूले